चलिए हम पहली बात करते हैं, ये सारे रूल लिखे हुए हैं, सेक्शन नहीं है, ये रूल है। Free meal during office hour. Sir meal का मतलब क्या है? खाना। कई बार ऐसा होता है कि जब आप ऑफिस जाते हो ना तो लंच का प्रोविज़न ऑफिस के अंदर ही होता है, बड़ी बड़ी कंपनी में, और इनफैक्ट उस ऑफिस या फैक्ट्री के अंदर कैंटीन भी बना होता है। उस कैंटीन के अकॉर्डिंग आपको एक पर्ची दे दी जाती है, टोकन दे दी जाती है, आप वहाँ पे जाके खाना खा सकते हैं। बड़े बड़े फैक्ट्री में इस तरीके से होता है। तो गवर्नमेंट ने कहा कि अगर आपको लंच का फैसिलिटी दी जा रही है तो अच्छी बात है, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा वीआईपी लंच की फैसिलिटी अगर आपको दी जा रही है तो आपके सैलरी में हम जोड़ेंगे जितना एक्स्ट्रा पैसा लिया जा रहा है। गवर्नमेंट ने कहा कि भैया अगर लंच का कीमत पचास रुपये प्लेट तक है तो आपके सैलरी में नहीं जोड़ा जाएगा, और मान लेते हैं लंच की कीमत पचास रुपये से ज़्यादा है तो आपकी सैलरी में जोड़ दिया जाएगा। सपोज करो आपको लंच प्रोवाइड किया गया सौ रुपये प्लेट के हिसाब से, तो सौ रुपये प्लेट का मतलब पचास रुपये तो आपका नहीं लेगी गवर्नमेंट, माफ कर रही है, तो बैलेंस जो बच गए पचास रुपये उसके ऊपर आपको सैलरी में जोड़ना पड़ेगा। सर लंच के अंदर देखा जाए फ्री मील ड्यूरिंग द, क्या कहता है note, free meal remote area में ऑफशोर इंस्टॉलेशन नॉट टैक्सेबल परचेजेस। मतलब अगर ये खाने की facility remote area, remote area कौन सा होता है? ग्रामीण एरिया, ऐसे एरिया, तटीय एरिया जहां पे ना कोई सुविधा ही नहीं है सर। और ये ज्यादातर कंस्ट्रक्शन वाले काम में ना बहुत होता है, और आर्मी वगैरह में तो होता ही भैया, वहीं पे उनका मैस बोलते हैं, वहां पे कैंटीन की जगह पे क्या बोलते हैं, मैस, जहां पे सारा खाना पीना वहां बनता है। तो वो अगर ऐसे एरिया में है तो आपका तो फ्री है। अगर आपको टी दिया जा रहा है, नॉन अल्कोहलिक ब्रेवरेज, स्नैक्स, तो ये भी आपका टैक्सेबल नहीं होगा। अब सिर्फ टैक्सेबल क्या होगा? खाना, चाय वगैरह सब माफ है, चाहे सौ रुपए का चाय पिला दे चाहे पांच सौ रुपए का चाय पिला दे, टैक्सेबल सिर्फ खाने की बात हो रही है। खाने के केस में actual cost of the employer in excess of 50 per meal less amount recover और अप टू 50 मील एग्जेम्प्ट, मतलब पचास रुपए तक एग्जेम्प्ट होगा मान लेते हैं। और ये पर डे है, मान लेते हैं आपको एक दिन हल्दीराम की थाली खिलाई गई, हल्दीराम की थाली की कीमत है मान लेते हैं साढ़े तीन सौ रुपये, तो भैया आपको तो पचास रुपये से ज़्यादा का खाना मिल रहा है, तो पचास रुपये तक एग्जेम्प्ट हो जाएगा और तीन सौ रुपये आपके सैलरी में जोड़ दिया जाएगा। ये एक दिन का। अगर आपको तीन सौ पैंसठ दिन यही काम हुआ तो आपका तीन सौ मल्टीप्लाई बाय तीन सौ पैंसठ जोड़ दिया जाएगा किसमें, आपके सैलरी के पार्ट में। ठीक है, एक था सर ये मील, मैं एक एक करके इसको सारे नोट्स भी मैं, ये जो चार्ट है ना ये तो मैं अपलोड कर दूंगा, ये डाउनलोडेबल भी रहेगा। इसके बाद है गिफ्ट। हम गिफ्ट की बात करें, दिवाली पे गिफ्ट मिल जाता है, अभी दिवाली आने वाला है तो एम्प्लॉयर को गिफ्ट मिलेगा। तो गिफ्ट में क्या मिल सकता है सर? मिठाई का डब्बा मिल सकता है, कैश अमाउंट मिल सकता है, घड़ी मिल सकता है, कोई अप्लायंसेस वगैरह दिए दिए जाते हैं। तो गवर्नमेंट कहता है भैया गिफ्ट अपने एम्प्लॉय को दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन पाँच हज़ार से अगर ऊपर के गिफ्ट आप अपने एम्प्लॉय को दोगे ना तो वो पार्ट आपका टैक्सेबल माना जाएगा। जैसे एक एम्प्लॉय को मैंने क्या करा, एक मोबाइल फ़ोन दे दिया गिफ्ट में दिवाली के टाइम पे। अब मोबाइल फ़ोन की कीमत बीस हज़ार है तो पाँच हज़ार रुपये तक एग्जेम्प्ट है, बाकी पंद्रह हज़ार रुपये आपके सैलरी में टैक्सेबल हो जाएगा। गिफ्ट आपका मोनेटरी हो चाहे नॉन मोनेटरी, हम मोनेटरी टर्म्स में उसको कन्वर्ट करके आपके सैलरी में टैक्सेबल कर देंगे। तो सर क्या कहता है गिफ्ट में, देखिए आपका gift voucher, token, gift cash convertible into money. अब कई बार गिफ्ट पता है ज्यादातर एम्प्लॉयर, आप अब जब जॉब पे जाओगे ना तो ज्यादातर एम्प्लॉयर बहुत चालाक हो गए हैं, वो अमेज़न का गिफ्ट वाउचर दे देते हैं, फ्लिपकार्ट का गिफ्ट वाउचर दे देंगे, या किसी ऐसे मान लेते हैं ब्रांड का गिफ्ट वाउचर दे देते हैं। तो गिफ्ट वाउचर देंगे तो उसका वैल्यू जो रहेगा उसके हिसाब से हम लेके चलेंगे। तो यहाँ पे इसलिए वर्ड यूज किया गया है वाउचर्स यानी गिफ्ट वाउचर। अगर आपको गिफ्ट इन कैश मिलता है तो फुल्ली टैक्सेबल है, आपको पूरा का पूरा टैक्सेबल है। गिफ्ट इन काइंड मिलता है तो उस केस के अंदर gift during the previous year पाँच हजार has been taken not taxable as a perquisite, पाँच हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट है, बैलेंस will be taxable. अगर गिफ्ट इन काइंड मिलता है, इसको दो ऑप्शन है, देखो मैंने यहाँ पे दो ऑप्शन लिखे हैं, ऑप्शन वन ऑप्शन टू। यहाँ पे दो तरीके से सोल्यूशन दिया हो सकता है, लॉ के अंदर क्लियरिटी नहीं करा। नंबर वन, मान लेते हैं कुछ लोग बोलते हैं सर गिफ्ट पांच हजार रुपए की जगह पे आपको छह हजार रुपए मिला, तो कुछ बोलते हैं सर पांच हजार तक एग्जेम्प्ट है तो टैक्सेबल कितना होगा सर, ओनली वन थाउजेंड। कुछ लोग की कैलकुलेशन ऐसे होता है कि पांच हजार है और छह हजार रुपए का आपको गिफ्ट मिला है तो टैक्सेबल जी कर देंगे पूरे के पूरे छह हजार रुपए। दोनों ऑप्शन अवेलेबल है, दोनों से आंसर करेक्ट माना जाएगा। लॉ के अंदर यहाँ क्लियरिटी नहीं दी गई, मैं तो आपको बोलूंगा आप ये वाला फॉलो करेंगे, पांच हजार रुपए तक क्या कर देंगे उसमें एग्जेम्प्ट कर देंगे। और gift in cash in fully taxable, cash में मिलता है तो कोई एग्जेम्पशन नहीं है। कहीं सोचो वो आपको दिवाली पे होता है ना ग्यारह सौ रुपये लिफाफे में दे दिए, तो आप सोचोगे पांच हजार रुपये तक तो एग्जेम्प्ट बोला था, हमें मिले कितने सिर्फ ग्यारह सौ रुपये, तो ऐसे सिचुएशन में वो ग्यारह सौ भी टैक्सेबल हो जाएगा। कैश काइंड वाला कितना है हमारा, पांच हजार लिमिट डिसाइड की गई है, ठीक है ना। इसके बाद देखिए अभी हमने मील किया, मील में पचास रुपए पर मील, गिफ्ट के अंदर पांच हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट माना गया है। इसके बाद हम आगे बात करते हैं सर, इसके बाद कुछ बस अभी इसके लिए हम, फिलहाल हम इसमें दो पॉइंट करते हैं, कुछ पॉइंट मैं ओरली बता देता हूं आपको, आप ध्यान रखिएगा। अपने एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को स्वीपर, गार्डनर या कोई एनी काइंड ऑफ प्रोवाइड किया तो उस केस में फुल्ली टैक्सेबल होता है, चाहे स्वीपर करे, चाहे गार्डनर करे, चाहे वॉचमैन करे, पूरा का पूरा पार्ट क्या माना जाता है, वो टैक्सेबल माना जाता है, ठीक है ना। अभी हमने दो पॉइंट्स को कवर करा, क्योंकि क्वेश्चन के बीच में जैसे जैसे आते जाएंगे ना मैं कवर करता जाऊंगा, और क्वेश्चन मैं दोनों मेथड से करूंगा, न्यू रिज्यूम ओल्ड रिज्यूम, ताकि आपको याद हो जाए।
तो चलिए एक क्वेश्चन ट्राई करते हैं, क्वेश्चन में आपको क्लियर हो जाएगा आपको कि सर कैसे कैसे अप्लाई करना है हमें। क्वेश्चन देख लेते हैं, हमारे सामने ये क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को विजुअल होगा आपको होपफुली सभी को, और ये टेन ईयर में भी मिल जाएगा आपको। ये क्वेश्चन डाला हुआ है मैंने टेन ईयर के अंदर। और कुछ बच्चे कह रहे हैं सर इसका पीडीएफ बना के डाल दो, तो देखो टेन ईयर का कुछ कॉपीराइट्स की वजह से मैं पीडीएफ नहीं डाल सकता। हाँ, जो चार्ट्स वगैरह हैं वो पीडीएफ डालूंगा। टेन ईयर मामूली सा सौ एक सौ दस रुपये का मार्केट में अवेलेबल है, आप उसको बाय कर लीजिए, सारे क्वेश्चंस वहाँ मिल जाएंगे। तो इसका पीडीएफ तो कॉपीराइट की वजह से नहीं डाला जा सकता, कुछ इश्यूज हैं, नहीं तो मैं तो डाल देता, लेकिन फिर वही ये चीज़ें दिक्कत आ जाएगी मेरे लिए आगे। तो सर चलिए आप क्वेश्चन को इतने पढ़ते भी रहिए, फिर मैं एक बार पढ़ के सारा क्वेश्चन कर दूंगा। हालांकि यहाँ पे टैक्सेबल टैक्स लाइबिलिटी पूछा है, मैं इस क्वेश्चन को टैक्स लाइबिलिटी तक नहीं ले जाऊंगा। चलिए ले भी जा सकते हैं, देख लेते हैं। आज एक ही क्वेश्चन हो पाएगा। चलिए सर 2008 रेगुलर में आया हुआ क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कहता है पढ़ लेते हैं। मिस्टर एक्स जिसकी एज कितनी है 46 year, following information during the year. तो मिस्टर एक्स, तो यहां पे क्या लिखेंगे, computation, computation of salary for mister X, और नीचे जो लिखा था for the assessment year, previous year, जो भी लिखना है आपने लिख सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए सर असेसमेंट ईयर डालने का। यहाँ पे मैं करूँगा ओल्ड रिज्यूम के हिसाब से और इस साइड में कर दूंगा मैं न्यू रिज्यूम के, मतलब नए वाले रिज्यूम के अंदर कुछ चीज़ें छोड़ दी गई है, तो मैं धीरे धीरे बताता जाऊंगा। और संडे आपको पूरी चार्ट मिल जाएगी कि जिसके अंदर ओल्ड और न्यू रिज्यूम किसमें छोड़ना है किसमें नहीं छोड़ना, ताकि आप कंपेयर करके भी कर सकते हो। सर सैलरी बताया इसने दो लाख दो लाख बीस हज़ार, तो मैंने सैलरी लिखा दो लाख बीस हज़ार पर एनम है वो, तो दोनों साइड आएगा, न्यू रिज्यूम ओल्ड रिज्यूम में। इसके बाद डीए कहता है फॉर्मिंग पार्ट चौबीस हज़ार रुपये है, तो सर अगर डीए हमारा फॉर्मिंग पार्ट चौबीस हज़ार है तो इसका मतलब पूरा का पूरा रिटायरमेंट बेनिफिट है, तो चाहे आपका कोई भी हो डीए दोनों के अंदर फुल्ली टैक्सेबल होता है। मेडिकल अलाउंसेस एक्चुअल एक्सपेंस पंद्रह हज़ार, जी मेडिकल अलाउंसेस पहले एग्जेम्प्ट हुआ करता था पंद्रह हज़ार रुपये तक, अब मेडिकल अलाउंसेस जितना भी मिलेगा सारा फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन यहाँ क्वेश्चन में कहता है कि मेडिकल अलाउंस मिला आपको बीस हज़ार, लेकिन खर्चा कितना किया पंद्रह हज़ार, फर्क नहीं पड़ता सर, पहले था ये रूल, उसके बदले आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन दिया गया है, तो मेडिकल अलाउंस फुल्ली टैक्सेबल है।
कुछ बच्चों ने अगर पुरानी बुक अगर हो, शायद पढ़ लिया हो तो हो सकता है वहां पे एग्जेम्पशन दिखे मेडिकल में, लेकिन अब नए के हिसाब से फुल्ली यहां तक हर किसी को समझ में आ रहा है बेसिक बेसिक चीजें। क्वेश्चन देखो एग्जाम में आया हुआ है, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आप देखोगे तो पता चलेगा जो प्रोविजन हमने पढ़ा है कि मैक्सिमम वही अप्लाई होना है। इसके बाद कहता है education, education allowed for three children, तीन चिल्ड्रन के लिए नाइन्टी टू हंड्रेड है। तो sir education allowance, children education allowance sir तीनों बच्चे के लिए बानवे सौ है, नाइन्टी टू हंड्रेड ईच तो नहीं लिखा ना, कहता है तीनों बच्चों को हम बानवे सौ पर एनम दे रहे हैं, तो सर माइनस हो जाएगा दो बच्चों के लिए एग्जेम्प्ट, कितने एग्जेम्प्ट होंगे सर चौबीस सौ, कैसे ना आए चौबीस सौ बता भी दें, बारह सौ सॉरी सौ रुपये और दो बच्चों का माफ है और गुना में बारह, तो इसका मतलब सर चौबीस सौ रुपये माफ हो गए, तो बाकी का टैक्सेबल कितना आया बानवे सौ में से। भाई कैलकुलेटर लेके चलिए अब हर क्लास में हर बच्चा, मोबाइल फोन से बात नहीं बनेगी। देखो बताइए सर सिक्सटी एट हंड्रेड, बच्चे कह रहे हैं सिक्सटी एट हंड्रेड, भाई लाइव क्लास वाले बच्चे भी बताएं मुझे सिक्सटी एट हंड्रेड। अब ध्यान दीजिएगा न्यू रिजिम के अंदर ये चिल्ड्रन एजुकेशन और जितने भी अलाउंसेस थे उसके जो डिडक्शन मिल रहे थे कुछ नहीं मिलता, यहां पे नाइन्टी टू हंड्रेड आएगा। देखो अभी अजीब सा लगेगा सर हमें कैसे पता चलेगा, हम कितना याद रखेंगे, जब मैं क्वेश्चन करूंगा, मैंने दस क्वेश्चन बोला है मैं कराऊंगा, जब क्वेश्चन करोगे तो सारा याद हो जाएगा। आज के बाद आपको भी पता होगा चिल्ड्रन एजुकेशन और जितने भी स्पेशल लिमिट वाले थे चिल्ड्रन हॉस्टल और जो भी थे उन सबके जो हमारे लिमिट थे वो न्यू रिजिम में नहीं दिया जाएगा। समझ में आई बात आपको? इसलिए मैं न्यू और ओल्ड दोनों करके चल रहा हूं, कंपैरिजन होगा, कोई भी पूछ ले एग्जामिनर। अगला क्या कहता है, there as a employee provide here domestic servant, employ ने डोमेस्टिक सर्वेंट दिया, स्वीपर दिया, वॉचमैन दिया। दीज एम्प्लॉयर पेड बयालीस सौ रुपए पर मंथ, तिरतालीस सौ रुपए पर मंथ, चौवालीस सौ रुपए पर मंथ टू देम। तो जितने भी सर्वेंट हो, कोई भी any kind of servant provided by the employer to employ will be fully taxable, no any deduction will be allowed, कोई डिडक्शन हमें अलाउड नहीं होता है सर। तो सर यहां पे देखते हैं क्या क्या दिया इसने। एक तो दिया इसने सर्वेंट स्वीपर, सर स्वीपर कहता है सर तिरतालीस सौ रुपए नहीं बयालीस सौ, तो बयालीस सौ एक महीने का मल्टीप्लाई बारह। स्वीपर के बाद और कौन दे दिया इसको, वॉचमैन।
वॉचमैन कितने का? चौवालीस सौ का, इंटू में बारह। इसके बाद स्वीपर हो गया, और कोई भी है? सर्वेंट है। अच्छा मैंने स्वीपर गलत लिख दिया शायद, है ना? चलो सर्वेंट कर देते नीचे। सर्वेंट कितने का है? फोर्टी, फोर्टी थ्री, नहीं गड़बड़ करवा रहे हो। स्वीपर है हमारा लास्ट वाला, बीच वाला स्वीपर है हमारा, देखो ये है सर्वेंट के लिए, ये है स्वीपर के लिए, और ये है वॉचमैन। वॉचमैन पे तो सही लिखा है सर, स्वीपर और इसमें गड़बड़ी हो गई थोड़ी। अब बता दीजिए मुझे स्वीपर के लिए कितना था? फोर्टी थ्री हंड्रेड इंटू में ट्वेल्व, और सर्वेंट के लिए था इंटू में ट्वेल्व। सर ये बताइए अलाउंसेस है या परक्विजिट्स है? अलाउंसेस है या परक्विजिट्स है? बोलता है एम्प्लॉयर हैड प्रोवाइड हर मिसिस, अच्छा मिसिस एक्स है, हर आ डोमेस्टिक सर्वेंट स्वीपर। उसने ये तो नहीं बोला कि एम्प्लॉयर ने पैसे दिए हैं, एम्प्लॉयर ने एक को पकड़ा, भाई जा उसके घर पे काम करके आना है, झाड़ू लगा के आना है, सैलरी मैं दूंगा। एक को पकड़ा, वहीं रहना है, उसकी गार्डिंग करनी है, वहां पे देख रेख करना है, सैलरी मैं दूंगा। सर्वेंट को उसके घर पे किसी भी काम के लिए दे दिया, सैलरी कौन दे रहा है? एम्प्लॉयर। तो दैट इज क्या है बताओ, अब बताओ क्या है ये। अब ये बोलोगे आप परक्विजिट्स है, तो सर इक्यावन छः सौ ओल्ड हो चाहे न्यू हो, फोर्टी फोर हंड्रेड इंटू में बारह, फिफ्टी टू एट हंड्रेड, बयालीस सौ इंटू में बारह, पचास हजार। क्लियर? चलिए सर आगे देखते हैं। एम्प्लॉयर स्पेंट पांच हजार रुपए हर रिफ्रेश कोर्स। अब एक चीज और बता, हाँ क्या रह गया? एचआरए कहाँ है? अच्छा फिफ्थ पॉइंट रह गया एचआरए। पहले एचआरए कर लेते हैं, चलो भाई एचआरए कर लेते हैं। Sir HRA, HRA में कहता है हाउस रेंट अलाउंसेस छह हजार रुपये महीने का मिल रहा है, तो इसका मतलब सर छह हजार गुना में बारह, इसको बहत्तर हजार रुपये का एचआरए मिल चुका होगा। आगे देखते हैं क्या कहता है। कहता है एक्स मिस, मिसेस एक्स ने पांच हजार पर महीने का रेंट दे रखा है और बेंगलोर में रह रही है। तो बेंगलोर की जन, बेंगलोर की बात करें तो चार जगह था फिफ्टी परसेंट का, तो बेंगलोर क्या हमारा इसमें पार्ट है? सिर्फ चार, बेंगलोर कवर नहीं था, ठीक है। तो चलिए सर इसका कैलकुलेशन अगले पेज पे लेके चलते हैं, इसका कैलकुलेशन लेके चलते हैं एचआरए का। सर एचआरए कहता है कि तीनों में से जो कम होगा वो एग्जेम्प्ट होगा। वन एक्चुअल जो कि बन रहा था नंबर दो रेंट पेड पाँच हज़ार गुना में बारह माइनस में टेन परसेंट ऑफ़ सैलरी। तो सर सैलरी का मतलब बेसिक सैलरी प्लस में डीए रिटायरमेंट बेनिफिट का और इनकेस कमीशन। पूरे क्वेश्चन में चेक कर लीजिए सर कहीं कमीशन है क्या? आ, कमीशन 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 नहीं है सर कमीशन कहीं भी ठीक है? सर कमीशन अगर नहीं है तो बस पूरा डीए आ जाएगा ये पूरा का पूरा रिटायरमेंट बेनिफिट था तो दो लाख बीस हज़ार प्लस चौबीस हज़ार तो दो लाख बीस हज़ार प्लस में चौबीस हज़ार तो सैलरी बनता है सर टू फोर्टी फोर का टेन परसेंट ले लेंगे तो सर ये माइनस आ जाएगा साठ हज़ार माइनस चौबीस चार सौ, पैंतीस छह सौ। पॉइंट नंबर थ्री कहता है भैया फोर्टी या फिफ्टी तो यहाँ फोर्टी परसेंट लगना है। That is ninety seven lower part exemption मिल जाएगा। तो सर यहाँ पे एचआरए में एग्जेम्पशन दे देंगे लेस एग्जेम्प्ट ध्यान दीजिएगा यहाँ पे लेस एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्ट मिल गया हमें कितने का? पैंतीस छह सौ। मीन सर टैक्सेबल छत्तीस चार सौ। सर न्यू रिजिम में एचआरए का डिडक्शन नहीं मिलेगा। मैं बोलता जा रहा हूं, मैंने कहा ना मैं सारी बातें बताऊंगा, दस बारह क्वेश्चन हाँ बस करने दो आपको सब याद हो जाएगा। जैसे चिल्ड्रन एजुकेशन अब याद हो गया होगा कि नए वाले में तो नहीं देना, ऐसे एचआरए का न्यू रिजिम में, और एक लिस्ट भी बना दूंगा मैं जिसमें दोनों में सारी चीजें डाल दूंगा और एक में yes cross yes tick cross yes लगा दूंगा, जिससे आप चेक भी कर सकते हो। उसमें मुझे संडे तक का वक्त लगेगा, लेकिन यहाँ बहत्तर हजार है, ठीक है। चलिए सर रह गया एचआरए, ठीक है एचआरए रह गया, मैंने कर लिया। अब एचआरए के बाद आ जाते हैं एम्प्लॉय पेड, नहीं ये पहले पांच हजार रुपए रिफ्रेशर कोर्स। अब ये क्या होता है सर रिफ्रेशर कोर्स? शुरू शुरू में स्टार्टिंग में कंप्यूटर आया था, कंप्यूटर आने के बाद एम्प्लॉयर ने उसका जितने भी एम्प्लॉय थे सबों ने अपोज किया था, क्योंकि पुराने जमाने के एम्प्लॉय थे, उनको मैनुअल काम करने की आदत थी, कंप्यूटर आए तो सोचा क्या होगा नहीं होगा हमें नहीं आता, तो सभी ने मना कर दिया। तो एम्प्लॉयर ने क्या करा भैया, उनको लिए एक ट्रेनिंग सेंटर एक जगह खोल दी जहाँ पे बोला गया कि आप जाइए वहाँ पे कोर्स कर लीजिए, पैसे हम दे देंगे। एक तरीके से एम्प्लॉय को तो बेनिफिट पहुँचा रहे थे वो।
लेकिन यहाँ पे एम्प्लॉय का फायदा नहीं हो रहा था, एक्चुअल फायदा हो रहा था एम्प्लॉयर का, क्योंकि एम्प्लॉयर अपने लिए कर रहा था। कई बार आप देखोगे ना, जैसे कोई भी बिग ब्रांड आती है, कार वगैरह का कोई भी आती है, तो उनको जहाँ शोरूम में होता है ना, उनको वर्कशॉप के लिए भेज देते हैं। वर्कशॉप का मतलब उन्हें ट्रेनिंग के लिए भेज देते हैं, जाओ ट्रेनिंग करके आओ, नया प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है, ताकि वो अपने कस्टमर को बता सके। मैनेजर तो बहुत कम जाता है, नॉर्मली किसको भेजते हैं, सेल्समैन, क्योंकि customer day to day activity में वो इन्वॉल्व होता है। इसलिए आप जब कभी भी जाएँगे ना, कभी भी कोई लैपटॉप लेने, कंप्यूटर लेने, कोई टेलीविजन लेने, मोबाइल लेने, उस कंपनी का जो पर्सन होगा जिसने टी शर्ट पहन रखा वो आपको बेहतर तरीके से बता सकता है इसके अंदर ये है सर, पहले ये था, ये था, सारी बातें बताएगा। तो उसके कोर्स के ऊपर जो खर्चा हो रहा है ना, तो वो एम्प्लॉय का कोई बेनिफिट नहीं है सर, उसमें बेनिफिट अल्टीमेटली किसको जा रहा है, एम्प्लॉयर के लिए। तो इसलिए एम्प्लॉय के लिए नॉट टैक्सेबल। कोई भी रिफ्रेशमेंट यानी एनी काइंड ऑफ कोर्स जो कि एम्प्लॉय कर रहा है एम्प्लॉयर के लिए, तो उस केस में फुल्ली क्या रहेगा हमारा, एग्जेम्प्ट रहेगा। तो ये हमारा कौन सा कोर्स है sir, refreshment course, refresher course. Sir कितने का है, तो कोई टैक्सेबल नहीं होगा। ऐसे ब्लैंक छोड़ देना, ऐसा नहीं कि आप पूरा ही पॉइंट छोड़ देंगे यहाँ पे। जैसे इसमें टैक्सेबल नहीं होगा तो आपने बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना कि नहीं लिख, लिखते ही नहीं, फिर लिखना है आपने और वहां पे क्या करना है, ब्लैंक छोड़ना है। ठीक है, यहां तक बताइए कोई दिक्कत? और थोड़ा सा इसको छोटा कर लेते हैं ताकि आपको दिखा पाए। चलिए सर अगले पॉइंट पे चलते हैं sir. Professional tax paid by Mrs X पंद्रह, नहीं इससे पहले एम्प्लॉयर पेड टेलीफोन बिल चार हजार। अब देखिए टेलीफोन बिल दो प्रकार के होते हैं, एक होता है हमारा परक्विजिट्स, एक होता है अलाउंसेस। मैंने बोला भैया ये लो चार हजार रुपए, अपना बिल विल पेमेंट करते रहना, सैलरी के साथ ऐड, दैट इज अलाउंसेस। एक एम्प्लॉयर टेलीफोन का बिल खुद पेड करता है, आपको पेड नहीं करना, आपको सिर्फ फोन दे दिया गया, सिम दे दिया गया, आप बातें करिए जो मर्जी। तो अगर परक्विजिट्स में टेलीफोन बिल है तो आप समझ सकते हो कि अगर कोई मालिक टेलीफोन दे रहा है तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा काम जो है, मेन ऑब्जेक्टिव जो है वो मालिक का अपना है कि कोई क्लाइंट फ़ोन कर देगा, कोई कस्टमर कर देगा, तो इसलिए उसे क्या दिया जा रहा है, टेलीफोन। तो इसलिए ये भी क्या माना जाएगा, एग्जेम्प्ट माना जाएगा। टेलीफोन भी क्या माना जाएगा, एग्जेम्प्ट। लेकिन अगर अलाउंसेस होगा फुल्ली टैक्सेबल है, ध्यान रखना। अगर परक्विजिट्स है तो एग्जेम्प्ट, अलाउंसेस है तो फुल्ली टैक्सेबल। तो टेलीफोन, टेलीफोन सर यहां पे क्या हो गया, एग्जेम्प्ट हो गया। चलिए सर आगे, प्रोफेशनल टैक्स, प्रोफेशनल टैक्स कब काम आएगा सर? प्रोफेशनल टैक्स तो सबसे लास्ट में काम आएगा, याद है ना, प्रोफेशनल टैक्स सबसे लास्ट में काम आता है हमारा। यहाँ पे हम कौन सा, एक तो एंटरटेनमेंट अलाउंस था डिडक्शन का पार्ट, एक था हमारा पचास हजार फिक्स स्टैंडर्ड डिडक्शन, और एक था हमारा लास्ट कौन सा था, प्रोफेशनल टैक्स। इस केस में था अगर एम्प्लॉयर पेड कर रहा है या एम्प्लॉय पेड कर रहा है। अगर एम्प्लॉयर पेड कर रहा है तो भैया पहले ऐड करते थे फिर माइनस, अगर सिर्फ एम्प्लॉय पेड कर रहा है तो बस क्या होगा, माइनस। मैक्सिमम लिमिट कितने का था सर, पच्चीस सौ रुपए से ज्यादा माइनस नहीं किया जाएगा, इतना ही है। जबकि इसने कितना पेड किया है और किसने पेड किया है सर, इसने एम्प्लॉय ने, तो सबसे लास्ट में माइनस होगा, ऐड करने का कोई सवाल ही नहीं होता। पहले देख लीजिए इसको, समझ में आया यहाँ तक, बताइए समझ में आया या नहीं आया। एम्प्लॉय प्रोफेशनल टैक्स, देखो ये पहली या दूसरी क्लास में था। प्रोफेशनल टैक्स में अगर मालिक पेड करता है तो पहले तो हम क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं, फिर डिडक्शन के रूप में माइनस कर। लेकिन अगर एम्प्लॉय पेड कर रहा है तो हम ऐड नहीं करेंगे, सीधा माइनस करेंगे। वो जो ग्रॉस टोटल सैलरी के बाद जो माइनस होता है ना, sixteen one A, sixteen two, sixteen three, तो वहां पे माइनस किया जाएगा हमारा, ठीक है ना। अभी मैं करके दिखाऊंगा। इसके ऊपर तो मैं स्टार बना देता हूं जी, लास्ट में होना है ये, इसके ऊपर स्टार बना दिया, ये होना है लास्ट में, याद दिला दीजिएगा। The following amount deposit in the recognise provident fund, याद आया रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड सर? देखो प्रोविडेंट फंड में दो हिस्से थे, या तो रिकॉग्नाइज होगा या तो अनरिकॉग्नाइज होगा। रिकॉग्नाइज के केस में बारह परसेंट एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन एग्जेम्प्ट होता है, एम्प्लॉय का तो एटीसी में डिडक्शन मिल जाता है। इंटरेस्ट में नाइन पॉइंट फाइव परसेंट तक एग्जेम्प्ट होता है, बैलेंस आपका टैक्सेबल होता है। ये रिकॉग्नाइज का था। अनरिकॉग्नाइज वाले में विड्रॉल के टाइम टैक्सेबल किया था, डिपॉजिट के टाइम पे कुछ नहीं होता। तो सर बोलता है कि माल जो वर्कर है, एम्प्लॉय ने खुद का कंट्रीब्यूशन कितना डाला सर, आठ हजार, इसका तो डिडक्शन मिलेगा एटीसी में, और कंपनी ने वो डाला बारह हजार रुपए, तो हमारा आ गया पीएफ आरपीएफ सर कितना डाला इसने, लेकिन एग्जेम्प्ट होता है बारह परसेंट तक, तो एग्जेम्प्ट कितना होता है sir, twelve percent of salary. Sir salary का मतलब और रिटायरमेंट बेनिफिट वाला प्लस डीए, वो भी रिटायरमेंट बेनिफिट वाला, यही था ना, रिटायरमेंट बेनिफिट वाला लेते थे। तो सर यहां पे देखा जाए बेसिक प्लस में डीए तो अगेन वही आ जाएगा दो लाख बीस हजार और प्लस में चौबीस हजार, यानी दो लाख चौवालीस हजार का बारह परसेंट तक एग्जेम्प्ट कर देते हैं। तो दो लाख चौवालीस हजार का बारह परसेंट चेक करते हैं तो उनतीस आठ सौ आ रहा है, जबकि भैया बारह सौ है तो ये क्या हो जाएगा, पूरा ही एग्जेम्प्ट हो जाएगा।
आपका जो आ रहा है ना, ये इसका बारह परसेंट निकाल रहा हूं मैं, तो ये आएगा हमारा उनतीस हजार दो सौ अस्सी। तो सर एम्प्लॉयर ने बारह हजार दिए, जो कि एक बारह परसेंट लिमिट से कम दिया, तो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे बारह हज़ार रुपये माइनस करके फुल्ली एग्जेम्प्ट हो जाएगा, दोनों जगह एग्जेम्प्ट होगा, ऐसा नहीं कि न्यू रिज्म में नहीं मिलेगा। पीएफ वगैरह का न्यू रिज्म में भी बोला गया कि हम देंगे आपको, ठीक है। आगे चलते हैं सर, इंटरेस्ट की बात चल रही है। इंटरेस्ट नाइन परसेंट पर एनम दिया, तो वैसे ही समझ में आ रहा होगा आपको, फुल्ली क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो इसकी कैलकुलेशन ज़्यादा मैं नहीं दिखा रहा, इंटरेस्ट मैं सीधा माइनस माइनस कर देता हूँ, ठीक है, एग्जेम्प्ट हो गया। सर इंटरेस्ट के बाद कहता है the following payment invest made by during the previous year, कुछ इन्वेस्टमेंट किया गया, जैसे एलआईसी में पैसा डाला गया और उसके साथ डिपॉजिट किया गया पीपीएफ में, refund income, refund of LIC का दस हजार, account taken into the purchase. तो ये सारी जो बातें बोली गई है ना, ये बातें, ये डिडक्शन का पार्ट है। और सर ये बातें अभी आपको समझ में नहीं आ रही होगी क्योंकि ये मैंने अभी पढ़ाया ही नहीं है डिडक्शन का पार्ट। तो हम इस क्वेश्चन के अंदर सॉल्यूशन पता है कितना करने वाले हैं, सिर्फ टैक्सेबल सैलरी तक निकालने वाले हैं, टैक्सेबल इनकम नहीं निकालेंगे। जब तक मैं आपको डिडक्शन नहीं बता दूंगा तब तक आपको कंफ्यूजन रहेगा, है कि नहीं। तो हम सिर्फ कहां तक निकालेंगे, टैक्सेबल सैलरी। उसके बाद जैसे ही मैं डिडक्शन आपको पढ़ा दूंगा तो सारे क्वेश्चन में आप लाइन छोड़ देना, तीन तीन चार चार लाइन। जब मैं डिडक्शन पढ़ा दूंगा तो सभी क्वेश्चन के डिडक्शन जो आए होंगे वो एक बार में निपट जाएंगे आपके, ठीक है ना। तो सर यहाँ ग्रॉस टोटल सैलरी निकल जाएगा या नहीं निकलेगा, बताइए? ग्रॉस टोटल सैलरी निकलेगा या नहीं निकलेगा? निकल जाएगा जीटीएस। और छोटा करना पड़ेगा इसे, अब इससे छोटा नहीं होगा, कर तो देंगे लेकिन दिखना बंद हो जाएगा। चलिए हम इसको तो बढ़ा लेते हैं। सर टोटल करेंगे, टोटल करने के बाद आ जाएगा हमारा ये जीटीएस। मैं जीटीएस लिख रहा हूं, ग्रॉस टोटल सैलरी। फटाफट टोटल कर दी, इसका चार लाख, इसका भी निकालिए। मैं एक काम करता हूं बाद में दिखा दूंगा, अभी तो आपको ऊपर का सारा पार्ट समझ में आता गया। पांच लाख बस भाई, आप भी टोटल करिएगा जितने बच्चे लाइव में। अब इसमें से क्या करते हैं सर हम, सर इसमें से हम पता है क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं। क्या माइनस करेंगे सर? सबसे पहले लेस डिडक्शन।
स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार। सर न्यू रिजिम में नहीं है जी, न्यू रिजिम वाले को स्टैंडर्ड डिडक्शन भी नहीं दिया गया है। अभी तीन नई रिजिम में पता चला हमें, एक एचआरए नहीं मिलेगा, कोई भी स्पेसिफिक लिमिट वाले अलाउंसेस नहीं मिलेंगे और स्टैंडर्ड डिडक्शन भी नहीं मिलेगा सर। माइनस कर देते हैं प्रोफेशनल टैक्स, प्रोफेशनल टैक्स कितने, पंद्रह सौ रुपए। न्यू रिजिम में इसका दिया गया है प्रोविजन। पहले यहां तक देखिए, किसी का कोई डाउट है तो टोटल करके फिर मैं इस क्वेश्चन को मैं पूरा करके दिखाऊंगा न्यू रिजिम तक टैक्सेबल तक। किसी का डाउट है तो बताइए। कितने हो गए? चार लाख और चार लाख, एक मिनट एक मिनट, न्यू रिजिम में ये भी नहीं है, प्रोफेशनल टैक्स भी नहीं है, मैंने वहां थोड़ा सा गलत कोट कर दिया, ये पूरे पांच लाख ही रहेंगे। न्यू रिजिम में सर प्रोफेशनल टैक्स का भी नहीं दिया गया है, ठीक है। बताइए, ये आ गया टैक्सेबल सैलरी। हमारे सारे क्वेश्चन इसी टाइप के होंगे। इस वाले क्वेश्चन में बोला गया था टैक्सेबल लाइबिलिटी निकालने के लिए, तो सर यहां से यहां वाले पॉइंट को हम अभी नहीं कर रहे काम, जब हम इसको करेंगे तो आपको बता दिया जाएगा अलग से क्वेश्चन में मैं जब करवाऊंगा तो आपने क्या करना है, सिंपली इसके अंदर ऐड माइनस करते जाना है। अगर मैं फिर भी मैं यहाँ पे बता दूं अगर, तो होगा क्या सर, दो पार्ट है ना, क्योंकि बता दे कुछ बच्चे सोच रहे होंगे पता नहीं क्या होगा आगे चल के इसका। तो यहाँ पे आ गया टैक्सेबल सैलरी, एक का आ गया चार दस और सर एक का आ गया पांच लाख। फिर अब लेस करेंगे डिडक्शन, अब किस किस का अंडर सेक्शन एटी सी, अब एटी सी का क्या होता है, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम अमाउंट तीन हजार, पॉलिसी तीस हजार रुपए, तो सर तीन हजार रुपए ये एटी सी में, पीपीएफ में चार हजार ये। सर आपको याद होगा यहां पे इसने एम्प्लॉय का ऑन कंट्रीब्यूशन आठ हजार था, आठ हजार ये, प्लस में आपका कहता है रिफंड ऑफ दस हजार to LIC of India account loan taken on the purchase of flat allotted March, तो दस हजार रुपए ये। अब मैंने ये सब तो अपनी मर्जी से कर दिया है क्योंकि मुझे याद है, जब मैं आपको पढ़ाऊंगा, जब मैं आपको सारी बातें बताऊंगा तो आपको भी याद हो जाएगा। ये सारा डिडक्शन किसका था सर, एटीसी का। ऐड कर देते हैं तीन चार सात, कितने, पच्चीस हजार, तो सर पच्चीस हजार यहां, लेकिन न्यू रिजिम में मना कर दिया गया, कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा आपको इसका भी।
ये आ जाएगा थ्री एटी फाइव और ये सर टैक्सेबल लाइबिलिटी निकाले तो सर दोनों जगह जीरो आना है। क्यों सर? पांच लाख रुपए तक तो माइनस हो जाता है ना, एटी सेवन ये लग जाता है। तो टैक्सेबल लाइबिलिटी हालांकि क्वेश्चन में बोला है लेकिन मैं यहाँ पे नहीं निकाल रहा। टैक्सेबल लाइबिलिटी आप निकालेंगे एज पर न्यू रिजिम और ओल्ड रिजिम। मैंने बता दिया इसका आंसर क्या होगा, जीरो। अब बता दीजिए आप में से किसी बच्चे का जो जो इसके अंदर क्वेश्चन आ रहा हो ना कि सर इसमें ऐसा कैसे हो गया, ये बात समझ में नहीं आ रहा, वो सारी बातें आप पूछ लीजिए मुझसे। पीएफ कौन सा, पीपीएफ या पीएफ? पीएफ का हमारा कहाँ गया ये वाला? पीएफ में क्या है रूल देखो पीएफ का, पूछ रहे हैं सर पीएफ का, भाई चार लाख सत्तावन हजार रुपए आएगा। बच्चे कह रहे हैं चार सत्तावन आ रहा है, कौन गलत करवा रहा है ये? फोर फिफ्टी सेवन बता रहे हैं, देखो तुमने गलत करवाया, चेक करो दोबारा। हाँ कह रहे हैं फोर फिफ्टी सेवन आएगा सर इन सभी का टोटल। आप शुरू से कर लो ना एक बार सारा ये। देखो पीएफ सर, पीएफ के अंदर एक होता है कंट्री, एक होता है इंटरेस्ट। कंट्री में एम्प्लॉयर वाला बारह परसेंट एग्जेम्प्ट होता है, एम्प्लॉय वाला एटीसी में डिडक्शन में चला जाता है। याद है ये लिखा था। तो एम्प्लॉयर वाले ने बारह हजार दिया है, तो मैंने चेक किया भैया एम्प्लॉयर का कितने परसेंट बन रहा है, बारह परसेंट, तो ये आया उनतीस दो सौ अस्सी। अगर एम्प्लॉयर उनतीस हजार दो सौ अस्सी रुपए तक भी दे देता तो एग्जेम्प्ट हो जाता, जबकि एम्प्लॉयर ने दिया इससे बहुत कम बारह, तो इसलिए क्या हो गया ये एग्जेम्प्ट हो। इंटरेस्ट में बोला गया नाइन पॉइंट फाइव तक एग्जेम्प्ट होगा। क्वेश्चन कहता है सर नौ ही परसेंट ब्याज मिला है तो क्या हो जाएगा, फुल्ली एग्जेम्प्ट हो जाएगा। समझ रहे हो? तो सर ये पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, आप देखोगे क्वेश्चन में कोई जान नहीं है, लेकिन अगर प्रोविजन याद नहीं है तो हालत खराब हो जाएगी इसमें आपको। एचआरए नहीं आता क्वेश्चन गलत, पीएफ का रूल नहीं पता क्वेश्चन गलत, आपको सर्वेंट अलाउंसेस परक्विजिट्स नहीं पता तो क्वेश्चन गलत हो जाए। इस बात का ध्यान रखना। ऑन कंट्रीब्यूशन, ऑन कंट्रीब्यूशन में जब एम्प्लॉयर अपना खुद का कंट्रीब्यूशन करेगा तो वो एटीसी में डिडक्शन के लिए एलिजिबल होता है। और मैंने अभी फिलहाल बोला कि सर इस डिडक्शन के ऊपर ध्यान मत दीजिए, होगा तो मैं इसके लिए अलग से संडे वाले दिन मैं वीडियो रिकॉर्ड करके आप सभी बच्चों को प्रोवाइड कर दूंगा। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं लाइव क्लास में बता दूंगा, छोटा सा डिडक्शन है, सात आठ डिडक्शन एटीसी से एटीयू तक, मैं फटाफट से एक कोशिश करूँगा जल्दी हो जाए ताकि वो वीडियो देख के आप कर पाओ। अगर मैं लाइव क्लास लूँगा तो पहले ही मैं शेड्यूल कर दूँगा उसको मैं। शुभम क्लियर है आपको?